मोहम्मद यूनुस को बांग्लादेश में अंतरिम सरकार का प्रमुख नियुक्त किया गया है। ये मोहम्मद यूनुस कौन है? बांग्लादेशी अर्थशास्त्री और वहाँ पे स्वयंसेवक हैं, उद्यमी भी हैं, तमाम बिजनेस उनके चलते रहते हैं वहाँ पे। ग्रामीण bank की स्थापना के के लिए इन्हीं को जिम्मेदार ठहराया जाता है। मतलब ग्रामीण bank की जो अवधारणा थी उसको मजबूती से उसका प्रतिपादन इन्होंने किया। इसके बाद माइक्रो क्रेडिट, माइक्रो फाइनेंस की जो अवधारणाएँ थी इनको बहुत उच्च स्तर तक ही ले गए। वैश्विक स्तर पर इनके इन सिद्धांतों का काफ़ी उपयोग हुआ और आज की डेट में गरीबी जहाँ पर है, खासकर विकासशील देश जहाँ पर हैं, जहाँ पे ग्रामीण आबादी ज़्यादा है, उनके उत्थान के लिए आज जो भी कार्य हो रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं इनका योगदान माना जाता है। तो वर्ष 2006 में इन अवधारणाओं के विकास के लिए इनको नोबेल शांति पुरस्कार, नोबेल पीस प्राइज इनको दिया गया था। भारत सरकार ने संसद में भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करने वाले केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने एक बयान दिया। ये बयान क्या, ये एक रिपोर्ट समझिए जो सरकार ने संसद में दी है। अक्षय ऊर्जा संबंधी रिपोर्ट है, नवीकरणीय ऊर्जा, रीन्यूएबल एनर्जी इसको आप बोलते हैं इंग्लिश में, उससे संबंधित एक रिपोर्ट है और ये रिपोर्ट आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। भारत की स्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता, जो रीन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है भारत की, वो कितनी हो गई है? पिछले एक दशक में एक सौ पैंसठ प्रतिशत बढ़ी है। कितनी बढ़ी है? एक सौ पैंसठ प्रतिशत बढ़ गई है। 2014 में ये छिहत्तर दशमलव तीन आठ गीगावाट थी, जो 2024 में बढ़कर कितनी हो गई है? छिहत्तर दशमलव तीन आठ गीगावाट से दो सौ तीन दशमलव एक गीगावाट हो गई है 2024 में। एक बात ध्यान रखिएगा कि हमारा लक्ष्य कितना है, 2030 तक इसको 500 गीगावाट तक पहुंचाना। तो लक्ष्य बड़ा है, हालाँकि उस क्षेत्र में जिस हिसाब से प्रगति हो रही है निश्चित रूप से ऐसा लग रहा है 2030 तक बहुत आसानी से यहाँ तक हम पहुँच जाएँगे और इसके लिए तमाम योजनाएँ भी चल रही हैं, तमाम और पहले करने की आवश्यकता है। लोगों में भी जागरूकता आए, धीरे धीरे लोग लगवा रहे हैं, जैसे सौर सोलर पैनल आप देख रहे हैं, इसका चलन बढ़ता जा रहा है, लेकिन उस हिसाब से नहीं बढ़ रहा है जिस हिसाब से यहाँ की जनसंख्या है। तो उसके लिए और प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। जन जागरूकता की सबसे बड़ी बात है। भारत अक्षय ऊर्जा स्थापित क्षमता में विश्व स्तर पर चौथे स्थान पर पहुँच गया है। तो विश्व स्तर पर भारत रीन्यूएबल एनर्जी स्थापित क्षमता में कितनी, कितने स्थान पे चौथे स्थान पहुँच गया है। इसमें जो पवन ऊर्जा में है, विंड पावर में है, चौथे स्थान पे भारत विश्व में। सोलर एनर्जी सौर ऊर्जा में पाँचवें स्थान पर है।
जो 203.1 गीगावाट क्षमता है भारत की रिन्यूएबल एनर्जी की, उसमें सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा का योगदान है। कितना है? पचासी दशमलव चार सात गीगावाट। वहीं बड़ी जल विद्युत परियोजनाओं का हिस्सा छियालीस छियालीस दशमलव नौ तीन गीगावाट। वहीं पवन ऊर्जा क्षमता छियालीस दशमलव छाछठ गीगावाट, जैव ऊर्जा दस दशमलव नौ पाँच गीगावाट और लघु जल विद्युत शामिल है कितना? पाँच गीगावाट। तो ये बाइफर्केशन है और यही से आएगा ज़्यादा से कम। अब एक बात ध्यान रखिएगा कि सर्वाधिक अगर केवल ऊर्जा देगा, अक्षय ऊर्जा नहीं देगा तो तापीय ऊर्जा ही है। तापीय ऊर्जा पचास प्रतिशत से अधिक है अकेले, बाकी सब ऊर्जा छोटी छोटी मात्रा में। अभी भी बहुत ज़्यादा आगे हमके जाना है। स्थापित क्षमता में तापीय ऊर्जा का हिस्सा 2014 में कितना था? तापीय ऊर्जा सड़सठ दशमलव छः नौ प्रतिशत। 2024 में ये भाग घट करके कितना हो गया? चौवन दशमलव चार छः प्रतिशत। ये भाग घटा क्यों? क्योंकि जो हमारा अक्षय ऊर्जा क्षमता है, रिन्यूएबल एनर्जी का जो पार्ट है वो बढ़ा है, उनका हिस्सा बढ़ा है। तो गैर जीवाश्म ईंधन की हिस्सेदारी बत्तीस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत से बढ़कर कितनी हो गई है दस वर्षों में? पैंतालीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत हो गई है। तो ये सब बहुत महत्वपूर्ण आंकड़े हैं, कई बार आपको देखना पड़े। सौर ऊर्जा जो क्षमता है मार्च 2014 के दो दशमलव आठ दो गीगावाट जो मार्च 2014 में थी, वो दस वर्ष में बढ़ करके जून 2024 की स्थिति में देखें तो पचासी दशमलव चार सात गीगावाट हो गई है। तो 30 गुना की वृद्धि हुई है सोलर एनर्जी कैपेसिटी में। वहीं अक्षय ऊर्जा मंत्रालय का बजट आवंटन पिछले वर्ष जो दस हजार करोड़ रुपए था, वो दोगुना होकर बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गया है इस बजट में। वहीं भारत का लक्ष्य 2030 तक 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा स्रोतों से प्राप्त करना है, जिसकी तरफ हम तेजी से बढ़ रहे हैं। 40 परसेंट अक्षय ऊर्जा क्षमता से हासिल करना, मतलब जो भाग है वो 40 परसेंट हो, ये 2021 में ही भारत ने हासिल कर लिया था। ठीक, फिलहाल आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।